आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में क्या दिया है? Calculate the cryoscopic constant in in kilo kilo K G mole inverse of cyclohexane given that that heat of fusion कितना दिया रखा है? 263 जूल मोल इनवर्स दे रखा है एंड freezing पॉइंट कितना दे रखा है? 6.6 डिग्री सेंटीग्रेड। तो यानी इसका freezing पॉइंट दे दे रखा है, तो यानी freezing पॉइंट दे रखा है, तो यानी टी एफ दे रखा है। टी एफ कितना दे रखा है? 6.6 डिग्री सेंटीग्रेड। तो इसको केल्विन में चेंज करते हैं, तो केल्विन में कितना होगा? 273 प्लस प्लस 6.6, तो यानी 279.6 केल्विन ये दे रखा है। हीट ऑफ fusion दे रखा है, हीट एंड डेल्टा एच एफ दे रखा है, हीट ऑफ fusion, तो ये कितना दे रखा है? 263 यानी जूल मोल इनवर्स दे रखा है। तो इसका एम सोलवेंट यानी क्या है? cyclohexane है। cyclohexane यानी ये होगा cyclohexane, cyclohexane यानी इसका chemical formula C six H twelve होगा। तो इसका मोलर मास क्या होगा? एम सॉल्वेंट यानी मोलर मास ऑफ सॉल्वेंट। तो ये क्या होगा? Six multiply twelve plus twelve and hydrogen atomic mass कितना होता है? वन होता है। सेवेंटी टू प्लस ट्वेल्व, यहाँ तक, यहाँ से कितना आ रहा है? एट्टी फोर आ रहा है। तो cryoscopic कांस्टेंट क्या होता है? यानी K F equal to M solvent, solvent क्या है? cyclohexane है, into R into T F का स्क्वायर यानी freezing पॉइंट का square divide by hundred into delta H fusion, ये होगा। तो एम सॉल्वेंट कितना है? एट्टी फोर, आर की वैल्यू कितनी होगी? जीरो यानी eight point three one four into T F, R की वैल्यू कितनी होगी? एट पॉइंट थ्री वन फोर यानी गैस कांस्टेंट। और टी एफ कितना देखा है? Two seventy nine point six, तो टू सेवेंटी नाइन पॉइंट सिक्स का whole square divide by hundred into twenty six thirty. तो यहाँ से इसका आंसर कितना आ रहा है? ट्वेंटी पॉइंट सेवन सिक्स। तो अपना आंसर कितना होगा? ट्वेंटी सेवन पॉइंट सिक्स। तो ऑप्शन फर्स्ट इज करेक्ट, ये क्या अपना आंसर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।